Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं एकदम डिफरेंट तरीके से सोया चिली बनाने की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनके तैयार होती है। तो आप भी एक बार इस तरीके से सोया चिली ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम पानी लेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इसमें soya chunk ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप soya chunk लिया है। अब हम इसमें इसे ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ढक के पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे, ताकि जो ये soyabean है वो अच्छे से फूल जाए। तो पाँच से सात मिनट बाद यहाँ देख सकते हैं soyabean जो है वो अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम इसका पानी निकाल कर इसे दूसरे पानी में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और फिर हम इसका सारा पानी निचोड़ कर एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसी तरीके से जो सारे soyabean है उसे हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे soyabean का हमने पानी निकाल लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इस सारे जो soyabean है वो उसमें हम ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हम इसमें थोड़े से लहसुन और थोड़े अदरक ऐड करेंगे। यह मैंने पाँच से छः लहसुन लिया है और एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा लिया है। अब हम इसे दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैंने एकदम फाइन नहीं किया है, थोड़ा सा दरदरा रखा है। अब हम इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप तीखा अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें एक चम्मच Soya sauce और एक चम्मच चिली सॉस ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधे चम्मच नमक, इसमें हम तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर और दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे, जिससे बहुत ही अच्छे से क्रिस्प बनेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये मिक्सर जल्दी ही थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, तो इसके कारण ये अच्छे से क्रिस्पी भी बनते हैं। तो अब हम इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। आपको बहुत ज़्यादा राउंड बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा भी बना सकते हैं ताकि ये देखने में बिल्कुल बड़े वाले soyabean की तरह दिखे। तो इसी तरीके से जो सारे बॉल्स हैं उसे हम बना के तैयार कर लेंगे। ये जो बॉल्स हैं वो बहुत ही अच्छे से क्रिस्प बनते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं हो तो आप उसकी जगह पे मैदा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो सारे बॉल्स को हमने बना लिया है, अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे सैलो फ्राई या फिर डीप फ्राई भी कर सकते हैं। हम यहाँ पर इसे कम तेल में सैलो फ्राई कर रहे हैं। ऐसे जो सोया चिली बनती है वो डायरेक्ट soyabean को ऐसे फ्राई किया जाता है जिससे तेल ज़्यादा ऑब्जर्व होता है। पर अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो इसमें बहुत ही कम तेल में आप इसे अच्छे से क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। ये बिल्कुल भी तेल को ऑब्जर्व नहीं करेगा और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होता है। और अगर आप नॉर्मली सोया चिली खाते हैं तो उसे थोड़ा सा चबाना पड़ता है, वो थोड़ा सा चुई टाइप का हो जाता है, लेकिन आपको इसे बिल्कुल भी चबाना नहीं पड़ेगा। इसमें अंदर तक फ्लेवर अच्छे से भरा हुआ है।
तो आप एक बार इस तरीके से सोया चिली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जब ये अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन हो जाएंगे तब हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से ऊपर से एकदम क्रिस्पी और इसका कलर भी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल कर साइड में रख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये देखने में ही कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। आप सिर्फ इसे भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ है। तो इसमें से अब हम बाकी का तेल निकाल देंगे और इसमें एक चम्मच तेल छोड़ देंगे। इसमें हम एक चम्मच कटा हुआ अदरक और एक बड़े चम्मच का बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर देंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए हल्का सा भून लेंगे। और फिर हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्च और प्याज ऐड कर देंगे। यहाँ पे हम इसमें टमाटर भी डालेंगे। तो पहले हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे लगभग कुछ सेकंड के लिए, उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं इसलिए हम उसे थोड़ा सा लेट ऐड करेंगे। तो टमाटर डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसकी जगह पर लाल पीली शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा भुनेंगे। फिर हम इसमें एक बड़े चम्मच सोया सॉस, एक छोटे चम्मच Vinegar, एक चम्मच Green chilli sauce, एक चम्मच Red chilli sauce, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पर ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें एक चम्मच Tomato ketchup डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आप इसकी जगह पर काली मिर्च को हल्का सा दरदरा कूट के भी ऐड कर सकते हैं। अभी हम इसमें नमक ऐड नहीं करेंगे क्योंकि जो सारे सॉसेज होते हैं उसमें भी नमक होता है, तो लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के साथ ही हम इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल ऐड करेंगे। तो उसके लिए हम एक छोटा सा कटोरी लेंगे और इसमें आधे चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसमें हम दो चम्मच पानी ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसे हम डायरेक्ट इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इन सबको अच्छे से जल्दी जल्दी चला लें क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। इसमें जो सोया चिली बनती है उसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है, फिर भी अगर आप चाहें तो इसमें ग्रेवी रख सकते हैं। तो उसके लिए आप इसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा कर लें और जो कॉर्नफ्लोर है उसे एक चम्मच डालें। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सारे सोया बॉल्स हैं वो कितने ज़्यादा क्रिस्प बने हुए हैं। इस तरीके से ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्प बनते हैं और खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो इसे डालने के बाद हम इन सबको बस हल्का सा मिक्स कर लेंगे। एक से दो बार हम इस तरीके से इसे हल्का सा ऐसे टॉस कर लेंगे और बस ये बनके तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पे हम बहुत ही थोड़ा सा लगभग एक चौथाई चम्मच से भी थोड़ा कम हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और इन सबको मिक्स कर लेंगे। आप एक बार इसे टेस्ट कर लें, उसके बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा Spring onion यानी हरा प्याज ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम इसके ऊपर सफ़ेद तिल डालेंगे और बस ये बनके तैयार हो चुकी है। तो इस तरीके से ये जो सोया चिली है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हुई है। इसे मैंने बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं किया है, थोड़ा सा ड्राई रखा है जिससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप थोड़ी ग्रेवी भी रख सकते हैं।
तो बस ये सोया चिली बन के तैयार है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और इसमें मिर्च की क्वांटिटी जो है वो मैंने थोड़ी सी कम ऐड की है, आप चाहें तो थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। तो आप भी एक बार इस तरीके से सोया चिली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.